दोस्तों आप जब भी वाईफाई अपना लैपटॉप से कनेक्ट करते होंगे तो बार बार डेटा ख़त्म हो जाने से परेशान होंगे। तो उसका एक सॉल्यूशन ये है कि आप यहाँ पर सीधा टास्क मैनेजर खोलें। टास्क मैनेजर यहाँ से खोल सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपका है कंट्रोल कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप दबाएंगे, उससे आपका भी खुल जाएगा। स्टार्ट जब करते हैं तो बहुत सारा अनवांटेड एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाते हैं और वो अपडेट होना स्टार्ट हो जाता है। तो आप उसे परमानेंटली यहाँ पर देखिए स्टार्टअप जो है, यहाँ देखिए ये स्टार्टअप, आप यहाँ से हमेशा के लिए उसे बंद भी कर सकते हैं। यदि आप इसका यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर इनेबल भी कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर एक एक एडअप क्रिएटिव क्रिएटिव जो क्लाउड है इसको मैं डिसेबल किया हुआ हूँ। और ऐसा ऐसा यदि आप डिसेबल करके रखते हैं तो आपका अनवांटेड डेटा जो है वो बर्बाद नहीं होगा। और दूसरा ऑप्शन ये है दोस्तों कि आप अपना पीसी को windows ten को क्रिएटर अपडेट यदि आप कर देते हैं तो देखिए ये क्रिएटर अपडेट करने का एक ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए अपडेट जाने के बाद, और ये है आपका एडवांस ऑप्शन। तो एडवांस ऑप्शन में देखिए यहाँ पर एक होगा आपका डिफर अपग्रेड, तो वो चेक बॉक्स में क्लिक कर देना है आपको। और डिफर अपग्रेड करने के बाद यहाँ पर चेक फॉर अपडेटिंग करेंगे और इसे अपडेट करने के बाद एक आपका देखिए यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट है, उसके बाद ये है चेंज कनेक्शन प्रॉपर्टीज़। तो इससे पहले आपका वाईफाई का कनेक्शन एस्टेब्लिश होना चाहिए। और देखिए इस पर क्लिक करने के बाद एक नीचे में देखिए एक ऑप्शन यहाँ पर है सेट एज मेटर्ड कनेक्शन। तो इसे यदि आप ऑन कर देते हैं तो जो आपका पेज अभी खुला हुआ है वही केवल डेटा लेगा और अंदर में बैकग्राउंड में डेटा जो है नहीं चलेगा। तो उस तरह आप डेटा को बचा भी सकते हैं। और दोस्तों ये क्रिएटर अपडेट windows ten का जो है लगभग सात से आठ जी बी तक का होता है ये। तो पैसेंस रखिए और अपडेट एक बार कर दीजिए। उसके बाद बहुत सारे फीचर्स इसमें इंक्लूड किए गए हैं। windows ten होम जो है उससे यदि आप क्रिएटर अपडेट करते हैं तो।